Hello and welcome to the Polity Current Affairs session of Competition Community on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस वीडियो सेशन में हम लास्ट वीक मतलब 17 से लेकर 23 जून के बीच में पॉलिटी के सेक्शन में जो भी करंट की इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई हैं उनको कवर करेंगे। कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जो आपकी डायनेमिक के लिए उतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन उसके बैकग्राउंड में जो स्टैटिक पार्ट है वो ज़रूरी है, जो काफ़ी ज़्यादा बज्ड आउट भी थे, काफ़ी ज़्यादा आप अभी चर्चाओं में सुन भी रहे होंगे। तो मैं आपको बताऊंगी कि भाई उसके डायनेमिक पार्ट पर आप ज़्यादा ध्यान ना दें, पर स्टैटिक पार्ट पर दें, और कुछ ऐसी चीज़ें जिसका डायनेमिक और स्टैटिक दोनों ही पहलू ज़रूरी है। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले न्यूज़ एट अ ग्लांस कि क्या-क्या महत्वपूर्ण खबरें रहीं पिछले हफ्ते। सबसे पहले भाई दोनों ही सत्ता पक्ष और विपक्ष ने अपने 18 जुलाई को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के कैंडिडेट्स का नाम सामने कर दिया है। द्रौपदी मुर्मू बीजेपी की तरफ से उनकी प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट होंगी। तो एक होकर के पूरे ऑपोजिशन ने यशवंत सिन्हा को विपक्ष का प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट अनाउंस किया है। तो it will be a battle between Draupadi Murmu and Yashwant Sinha. दूसरी न्यूज़ महाराष्ट्र के राजनीतिक संकट से है। तो देखिए भाई, महाराष्ट्र का राजनीतिक संकट ये वही न्यूज़ है जो अभी आप रोज़ सुन रहे होंगे, पिछले एक हफ्ते से सुन रहे हैं, बट हम आज यहाँ पे उन्हीं चीज़ों को नहीं दोहराएंगे जो आप दिन रात मीडिया में सुन रहे हैं। मैंने आपको शुरू से कहा था, राजनीतिक स्कैम्स, घोटालेबाजियाँ, पॉलिटिकल स्टेटमेंट या फिर टेम्पररी उथल-पुथल, ये आपके लिए डायनेमिक पार्ट से ज़रूरी नहीं है। आपसे कोई नहीं पूछेगा कि एकनाथ शिंदे कौन थे, कभी आपको नहीं पूछेगा एग्जाम में कि एकनाथ शिंदे ने क्या किया और उद्धव ठाकरे ने क्या किया। ये जो कुछ भी उलटफेर होता है राजनीति में, इसके डायनेमिज्म में कोई भी आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं होती। बट हाँ, जो भी आप न्यूज़ पढ़ रहे हैं उससे रिलेटेड जो भी कानूनी दाव दाव पेच है वो कहीं ना कहीं आपकी पॉलिटिकल स्टैटिक्स से रिलेटेड है कि किस तरह से वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में रह करके महाराष्ट्र में राजनीतिक संकट से निपटा जा सकता है और क्या-क्या पॉलिटिकल वहाँ पे क्राइसिस का बैकग्राउंड है। कुल मिलाकर के आप ये जो डायनेमिक न्यूज़ सुन रहे हैं वो सिर्फ न्यूज़ तक ही सीमित है। हम यहाँ पर देखेंगे पॉलिटी से इसका क्या लेना देना है। ठीक है, उसके बाद अगली न्यूज़ एक इंटरनेशनल नियुक्ति की है। कोलंबिया जो राष्ट्र है वहाँ पे एक नए राष्ट्रपति चुने गए हैं, गुस्तावो पेट्रो। और last news again election commission, commission से रिलेटेड है। चुनाव आयोग ने 111 पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को हटाने का आदेश दिया है। तो क्या है ये न्यूज़, हम देखेंगे आखिरी तौर पे। तो सबसे पहले सबसे फर्स्ट और सेकंड न्यूज़ जिसकी हाल फिलहाल में काफी चर्चा रही उसको देख लेते हैं।
तो फर्स्ट न्यूज़ है, बीजेपी ने एक प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट के तौर पर पूर्व झारखंड की राज्यपाल who hails from Odisha Draupadi Murmu को अपना प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट घोषित किया है। वहीं हाल ही में कांग्रेस और सभी विपक्षी दलों ने एकजुट होकर पूर्व बीजेपी के मंत्री जो 2018 में बीजेपी से अलग हो गए थे यशवंत सिन्हा को अपना प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट प्रस्तावित किया है। याद रहे यशवंत सिन्हा पहले भी पहले बीजेपी में थे, लेकिन 2018 में मोदी सरकार के ऊपर उन्होंने इग्नोरेंस का आरोप लगाया और वो बीजेपी से हट गए, तृणमूल को जाकर उन्होंने ज्वाइन किया और इस तरह से आप कह सकते हैं कि वो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स से काफ़ी अलग हो चुके हैं। वैसे ही ज्योति जो द्रौपदी मुर्मू हैं वो भी पहले राज्यपाल थी, उड़ीसा में मंत्री थी। अब देखिए ऐसा कहा जाता है ना कि जो प्रेसिडेंट के पोस्ट में खड़े होता है एक तरह से वही व्यक्ति होते हैं जिनकी पॉलिटिकल डेथ हो जाती है, मतलब राजनीति में आगे कुछ बहुत ज़्यादा स्कोप उनका रहता नहीं है जनरली। इसलिए तो आपने देखा होगा कि विपक्षी कैंडिडेट के लिए बहुत मंथन चला, बहुत दिनों से आ, कई सारे नाम सामने आ रहे थे। आप फारूक अब्दुल्ला का नाम सुन रहे होंगे, गोपाल कृष्ण गांधी का नाम सुन रहे होंगे, शरद पवार का नाम सुन रहे होंगे, कैसे कई लोगों के नाम आ रहे थे, बट खड़े होने के लिए कोई भी मना कर रहा था। दरअसल क्या होता है, प्रेसिडेंट का एक पद ऐसा होता है जिसमें उसके पास कोई वास्तविक पावर रहते नहीं है और अगेन सत्ता पक्ष जो है वो काफ़ी मजबूत है। केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है और इंडिया के कई राज्यों में भी बीजेपी या उसके अलायंस की सरकार है, तो जाहिर सी बात है जिनका भी नाम बीजेपी फॉरवर्ड करेगी उनका जीतने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो इसलिए विपक्ष में कोई भी राजी नहीं था इनके अगेंस्ट खड़े होने के लिए और यशवंत सिन्हा ने फाइनली हामी भरी और उनको खड़ा किया गया। ठीक है, तो एक तरह का ऐसा होता है कि वो लोग हामी भरते हैं जो माना जाता है कि उनकी पॉलिटिकल डेथ है, मतलब ऐसा है कि आगे वो नॉर्मल राजनीति में बहुत ज़्यादा चुनाव वगैरह लड़ने नहीं वाले हैं, वो इस पद के बाद इसका मतलब आप कह सकते हैं बस एक रिटायर्ड प्रेसिडेंट कहलाएंगे। ठीक है, तो दोहरा देती हूँ, सुन तो आप रहे होंगे, Draupadi Murmu who hails from Odisha और झारखंड की पूर्व सीएम रही, ओडिशा में भी अहम मंत्री पद पे रही, वो बीजेपी की। तो यशवंत सिन्हा जो पहले वाजपेयी सरकार में मंत्री थे, वित्त मंत्री और विदेश मंत्री दोनों के प्रभार इन्होंने संभाले थे। 2018 में ये अलग हो, हो गए थे बीजेपी से, तो ये विपक्ष के कैंडिडेट हैं। ठीक, फिर से ज्ञात हो, अभी मैंने दोहराया है कि 18 जुलाई को राष्ट्रपति चुनाव होने हैं। देखिए वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का जो कार्यकाल है वो 24 जुलाई 2022 को समाप्त होने वाला है और नियम अनुसार वर्तमान राष्ट्रपति के कार्यकाल समाप्ति से पहले पहले नए राष्ट्रपति का चुनाव हो जाना चाहिए, इसलिए 18 तारीख को ये चुनाव रखा गया है ताकि जो इनका पदभार है वो वर्तमान राष्ट्रपति के समाप्ति के तुरंत बाद नए राष्ट्रपति अपने पदभार को संभाल लें। ठीक है, तो 18 जुलाई को ये राष्ट्रपति चुनाव होना है। ठीक, और जैसे कि मैंने कहा दोनों में अभी पक्ष जो है वो ज़्यादा हावी है राष्ट्रपति चुनाव में। द्रौपदी मुर्मू क्योंकि सत्ता दल की या सत्ता पक्ष की प्रतिनिधि हैं, इसलिए इनके जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। अव्वल तो सेंटर में बीजेपी और उसके अलायंस की मेजॉरिटी है, और दूसरा मैंने कहा ज़्यादातर राज्यों में भी बीजेपी या उनके अलायंस की मेजॉरिटी है। और क्योंकि प्रेसिडेंट के इलेक्शन को हम देखते हैं कि वो इनडायरेक्ट तरीके से होता है और उसमें एमपीज या एमएलए ही पार्टिसिपेट करते हैं, यानी केंद्र के सांसद और राज्य के विधायक ही पार्टिसिपेट करते हैं, इस वजह से बीजेपी का दबदबा बने रहने की ज़्यादा चांसेस हैं। और साफ तौर पर आप देख पाएंगे यहाँ पर कि बीजेपी के पास कुल मिलाकर के दस लाख छियासी हज़ार वोट हैं, ऐसा माना जाता है। ठीक है, तो देखो बीजेपी के अलावा because ये उड़ीसा को बिलोंग करती हैं, इसलिए उड़ीसा में नवीन पटनायक का जो दल है बीजू जनता दल, और उसके अलावा जगन मोहन रेड्डी के जो वाईएसआर कांग्रेस हैं, इन्होंने भी कहीं ना कहीं ऐलान कर दिया है कि हम द्रौपदी मुर्मू को सपोर्ट करने वाले हैं। तो भाई ऐसा है कि अगर ये राष्ट्रपति बन जाती हैं तो एक ख़ास बात जो होगी वो ये कि भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनेगी। She will be the first tribal female president of India. Do remember this, first tribal female member. ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो मैं एक तरफ हट जाती हूँ, ये सारे डायनामिक पॉइंट्स का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक, तो 18 जुलाई को प्रेसिडेंट का इलेक्शन होना है, ये दोनों कैंडिडेट्स हैं और ये बाकी की डिटेल्स। बाकी अब ये तो हो गए डायनेमिक पार्ट, इतना आप सुन भी रहे होंगे, मैंने सिर्फ दोहरा दिया। अब आपको जो स्टैटिक पार्ट जानना है, राष्ट्रपति चुनाव आ रहा है तो राष्ट्रपति आपके पॉलिटी का एक सबसे बेसिक और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो उसकी सारे बातें फिर हाईलाइट हो जाती हैं। प्रेसिडेंट का इलेक्शन की प्रक्रिया, उसका इलेक्टोरल कॉलेज जो हम बहुत डेप्थ में पढ़ते आए हैं, उन चीज़ों को फिर से रिवाइज करिए। ये वैसे भी मेंस में कई बार आ चुका है, प्रीलिम्स में कई इसके पहलू आ चुके हैं, ये फिर से कई एग्जाम जो आने वाले एग्जाम्स हैं उसमें आ सकता है। हर पाँच साल में जब भी राष्ट्रपति चुनाव होता है तो जाहिर सी बात है राष्ट्रपति से जुड़े जितने संवैधानिक प्रावधान उनके, उनका पदभार हो, कार्यकाल हो, या उनकी क्वालिफिकेशंस हो, या उनकी इलेक्शन का पूरा प्रोसेस हो, हर चीज हाईलाइट हो जाती है। तो राष्ट्रपति के पूरे चैप्टर को आप अच्छे से रिवाइज करिए, कोई एक चीज नहीं, खास तौर पर उनके निर्वाचन की प्रक्रिया। निर्वाचन की प्रक्रिया मैं पूरी पूरी यहाँ अभी नहीं समझा सकती क्योंकि पूरा एक घंटा सिर्फ और सिर्फ आपके इलेक्शन प्रोसीजर को समझने में लगता है। ठीक, लेकिन कुछ बातें जो स्टैटिक में आपको तब भी याद रखनी है, जो मैं कुछ आंकड़ों के साथ बताऊंगी, वो देख लेते हैं। ठीक, तो देखिए ऐसा है, कुछ चीजें जो अभी नॉमिनेशन फाइल किया गया है तो उसमें आपको ध्यान रखना है।
अगर आपने राष्ट्रपति को स्टैटिक में पढ़ा है पॉलिटी में तो आप जानते होंगे कि कोई भी व्यक्ति जो इंडिया में प्रेसिडेंट की क्वालिफिकेशन को पूरा करता है, प्रेसिडेंट की क्वालिफिकेशन दी गई है आर्टिकल 58 में, ठीक है, जिसमें उनकी मिनिमम एज 35 इयर्स होनी चाहिए, वो लोकसभा का सदस्य बनने के योग्य होने चाहिए और भारत के नागरिक होने चाहिए। ये तीन क्वालिफिकेशन का अगर कोई व्यक्ति पूरा करता है तो भारत का कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति के लिए चुनाव में खड़ा हो सकता है। शर्त क्या है? शर्त ये होगी कि उसे एक सिक्योरिटी अमाउंट यानी जमानत राशि जमा करनी होगी जो फिलहाल पंद्रह हजार रुपए है, ठीक है। मतलब अगर इन दोनों ने अभी नॉमिनेशन भरा है तो इन्हें पंद्रह हजार रुपए की जमानत राशि देनी होगी चुनाव आयोग को। याद रखिएगा कि राष्ट्रपति का पूरा चुनाव इलेक्शन कमीशन, केंद्रीय निर्वाचन आयोग ही आयोजित करवाता है। तो पंद्रह हजार रुपए एक डिपॉजिट के रूप में ये दोनों ही कैंडिडेट्स जो हैं वो किसको देंगे? चुनाव आयोग को देंगे। और ये जितने भी कैंडिडेट्स खड़े होते हैं उनके पास ये बेसिक क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है। ये क्वालिफिकेशन हो गया अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 58, फिर ये सिक्योरिटी अमाउंट हो गया। अगली बात आती है कि क्या सिर्फ सिक्योरिटी अमाउंट जमा करने से जिसके पास ये क्वालिफिकेशन है कोई भी जाके अकेले खड़ा हो सकता है? नहीं। कोई भी व्यक्ति जो है वो राष्ट्रपति चुनाव में अगर भाग लेने का इच्छुक है तो उसको 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदकों की जरूरत है जो उसका नाम प्रपोज करेंगे और उसके नाम के प्रपोजल पर सहमति देंगे, ठीक है। इंग्लिश में हम कहते हैं 50 प्रपोजर्स एंड 50 सेकेंडर्स। ये 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक जो होते हैं वो एक्चुअली में इलेक्टर्स होते हैं। इलेक्टर्स मतलब हम जानते हैं ना कि राष्ट्रपति का चुनाव इनडायरेक्ट होता है, तो इनडायरेक्ट चुनाव का मतलब है जनता डायरेक्टली नहीं चुनती है राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति को चुनते हैं लोकसभा राज्यसभा के मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट यानी सांसद, और इंडिया में जितनी विधानसभाएं हैं उनके एमएलएज। तो एमपी और एमएलए मिलकर के चुनते हैं। अभी अगर हम देखें तो कुल मिलाकर के इंडिया में 4809 इलेक्टर्स हैं। इंडिया के सभी राज्य के विधानसभाओं के विधायकों का टोटल कर दीजिए, जैसे भाई उत्तर प्रदेश में 403 विधायक हैं, छत्तीसगढ़ में 90 विधायक हैं, ऐसे करके इंडिया में जितने विधायक हैं विधानसभा के उनको टोटल कर दीजिए, प्लस लोकसभा और राज्यसभा में जितने आपके विधायक हैं उनको, सॉरी जितने सांसद हैं उनको टोटल कर दीजिए जिनकी संख्या सेवन सेवेंटी सिक्स है। याद रखिए ये जो मैं काउंट कर रही हूँ ये सिर्फ इलेक्टेड लोग हैं, नॉमिनेटेड लोग नहीं आएंगे इसमें। तो यहाँ पर भी मैं 776 जो बोल रही हूँ उसमें राज्यसभा के जो 12 नॉमिनेटेड लोग हैं वो नहीं आएंगे, विधानसभाओं में भी जो नॉमिनेटेड लोग होते हैं वो नहीं आएंगे। तो मैं वापस आती हूँ, मैं ये कह रही थी कि राष्ट्रपति के चुनाव में अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है जिसमें सांसद और विधायक मिलकर राष्ट्रपति को चुनते हैं, यही लोग इलेक्टर्स कहलाते हैं। अब ऐसा है कि इलेक्टर्स जो सांसद और विधायक है जाहिर सी बात है अलग-अलग पार्टी के होंगे, ठीक है, तो अगर कोई एक पार्टी अपने कोई कैंडिडेट का नाम फॉरवर्ड करती है प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए, तो उसी पार्टी के कुछ लोग 50 प्रपोजर्स बन के उस कैंडिडेट का नाम आगे करेंगे और उसी पार्टी के कुछ लोग 50 सेकेंडर्स बन के उसको अनुमोदित करेंगे। मतलब अगर मान लीजिए द्रौपदी मुर्मू का नाम सामने किया गया है तो बीजेपी के 50 लोग ने उनका नाम प्रपोज किया होगा, वो कहलाएंगे प्रपोजर्स यानी प्रस्तावक, और बीजेपी के ही 50 लोगों ने उनके नाम को अनुमोदित किया होगा जो कहलाएंगे सेकेंडर्स यानी कि अनुमोदक। मैं रिपीट करती हूँ, अगर द्रौपदी मुर्मू का नाम गया है तो उन्होंने अव्वल तो ये क्वालिफिकेशंस पूरी की हैं, जाहिर सी बात है 35 वर्ष के ऊपर होंगे, भारत के नागरिक, लोकसभा का सदस्य बनने की वो योग्य होंगी। 15,000 रुपए की जमानत राशि उन्होंने जमा की होगी, और क्योंकि बीजेपी के लोग उनको आगे कर रहे हैं तो बीजेपी के वो लोग जो सांसद या विधायक हैं, सांसद या विधायक यानी कि वो सारा दल जो राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा लेने वाला है, वो 4809 लोगों में से वो लोग जो बीजेपी को बिलोंग करते हैं, समझ में आ रहा है? तो बीजेपी के ऐसे लोग नहीं जो सांसद विधायक नहीं है, ऐसे लोग जो सांसद विधायक हैं, जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले हैं, उन्हीं को हम कहते हैं इलेक्टर्स। तो बीजेपी के 50 इलेक्टर्स ने उनका नाम प्रपोज किया होगा, बीजेपी के 50 सेकेंडर्स ने उनका नाम अनुमोदित किया होगा। तो 50 प्रस्तावक, 50 अनुमोदकों ने इनका नाम प्रस्तावित किया है, तब जाके इनका नॉमिनेशन फाइल हुआ है। क्लियर है बात? ठीक है, तो नॉमिनेशन फाइल करने के पीछे ये बात याद रखें, इलेक्शन कमीशन को फाइल होता है क्योंकि चुनाव इलेक्शन कमीशन करवाता है, ये क्वालिफिकेशंस होती है, ये मॉनेटरी रिक्वायरमेंट होती है, और इस तरह से 50 और 50 लोगों के साइन के साथ ये नॉमिनेशन फाइल होता है। और ये 50 लोग जो हैं ये इलेक्टर्स में होते हैं, यानी वो लोग जो राष्ट्रपति चुनाव में हिस्सा लेने वाले हैं। क्लियर है चीज? ठीक, I hope आपको समझ में आया हो। नहीं समझ में आया तो आप नीचे डाउट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और जो चीज मैं आंकड़ों के तौर पर बता रही थी मैं फिर दोहरा देती हूँ। देखो, आप जानते ही हैं कि राष्ट्रपति एक निर्वाचित पद होगा, ये आर्टिकल 54 में दिया गया है, और राष्ट्रपति के निर्वाचन की पूरी प्रक्रिया आर्टिकल 55 में दी गई है। प्रेसिडेंट एक इलेक्टेड पोस्ट होगी, ये आर्टिकल 54 में है, और 55 में पूरा मेथड ऑफ इलेक्शन है। ठीक है, तो ये जो मैं कह रही थी कि इनडायरेक्ट इलेक्शन होगा और उसके अलावा बाकी सारी बातें 55 में दी गई हैं। और अभी जो मैं कह रही थी कि एमपी और एमएलए पार्टिसिपेट करेंगे, तो भाई कौन कौन पार्टिसिपेट करेगा प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, कौन वोट डालेगा, इसकी पूरी डिटेल 54 में दी गई है। 54 में एक शब्द आता है इलेक्टोरल कॉलेज। इलेक्टोरल कॉलेज, हिंदी में हम कहते हैं निर्वाचन मंडल। अप्रत्यक्ष चुनाव होने की वजह से अगर जनता नहीं चुनती है तो वो कौन लोग हैं जो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे? उन सभी लोगों के पूरे ग्रुप को जो इलेक्शन पार्टिसिपेट करेगा उनके पूरे ग्रुप को आप इलेक्टोरल कॉलेज बोलते हो, जिसका उल्लेख आर्टिकल 54 में है। इसके तहत तीन तरह के लोग आते हैं। सबसे पहले इलेक्टोरल कॉलेज अगर हम 54 के हिसाब से देखें तो सेंटर लेवल पर देखो लोकसभा प्लस राज्यसभा के सभी इलेक्टेड लोग, इलेक्टेड एमपीज ये आते हैं। स्टेट लेवल पर देखें तो विधानसभा यानी लेजिस्लेटिव असेंबली जिसको इंग्लिश में कहते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली के सारे इलेक्टेड एमएलएज, कोई भी नॉमिनेटेड इंसान नहीं होगा इसमें। तो केंद्र में लोकसभा राज्यसभा के सभी निर्वाचित सांसद, राज्य में विधानसभा के निर्वाचित विधायक और केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली और पुडुचेरी, दिल्ली और पुडुचेरी के सभी निर्वाचित विधायक, सभी निर्वाचित विधायक यानी कि इलेक्टेड एमएलएज, ये तीनों मिलाकर बनाते हैं under article 54 electoral college of president. यही लोग डालेंगे एग्जैक्टली वो, इन्हीं की संख्या अभी मैंने आपको बताई कि टोटल हो रही है 4809, ठीक है, जिनमें से आप देखेंगे जो एमएलएज हैं, मतलब आप ये देखिए दिल्ली पुडुचेरी और राज्यों के जो एमएलएज हैं इनकी जो कुल संख्या है वो 4120 है और जो आपके लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सांसद हैं इनकी संख्या है 776। इन सब में खास बात क्या है जो आपको ध्यान में रखनी है, सब जगह निर्वाचित लोग हिस्सा ले रहे हैं, नॉमिनेटेड लोग कहीं पर नहीं। दूसरी बात आपको याद रखनी है कि राज्यों की विधान परिषद इसमें हिस्सा नहीं लेते, जैसे उत्तर प्रदेश में विधान परिषद भी है, ठीक है, भारत के छह राज्यों में विधान परिषद है विधानसभा के अलावा, पर कहीं पर भी विधान परिषद के विधायक इसमें हिस्सा नहीं लेते, केवल विधानसभा के विधायक, ठीक है। तो ऐसे सभी विधानसभाओं के विधायक मिला के 4120 विधायक हो रहे हैं और लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सांसद मिलाकर 776 हो रहे हैं। इस तरह से 4809 टोटल मिलाकर के अभी निर्वाचक होंगे यानी कि इलेक्टर्स होंगे, ठीक है, क्लियर है बात। इसमें ध्यान में रखना अभी जम्मू कश्मीर का एक पेज फंसा हुआ है। एक दिन पहले ही ये न्यूज आई है कि जम्मू कश्मीर इस बार प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वोट नहीं डालेगा। मैं दोहराती हूँ, जम्मू कश्मीर इस बार प्रेसिडेंट के इलेक्शन में वोट नहीं डालेगा। वजह यह है कि जम्मू कश्मीर को अब केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। पहले इसे राज्यों में गिना जाता था, पर 2019 के बाद उसे राज्यों में नहीं केंद्र शासित प्रदेश में गिनना चाहिए। लेकिन जम्मू कश्मीर के पास अपनी एक विधानसभा है जैसे दिल्ली और पुडुचेरी के पास, तो कायदे से जम्मू कश्मीर को आर्टिकल 54 में थोड़ा सा संशोधन करके यूनियन टेरिटरी में शामिल करना चाहिए था, पर ऐसा कोई भी संशोधन हो नहीं पाया है। और तो और 2019 के बाद वहां पे विधानसभा वाली जो यूनियन टेरिटरी बनी है उसमें नए इलेक्शंस होने चाहिए थे और नए इलेक्शंस नहीं हुए हैं। तो इस वजह से याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी के तौर पर ना ही राज्य के तौर पर किसी भी तरह से इस बार प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, क्योंकि अभी उसका स्टेटस क्लियर नहीं है। आर्टिकल 54 में यूनियन टेरिटरी में से जोड़ना चाहिए था दिल्ली पुडुचेरी में, क्योंकि दिल्ली पुडुचेरी के साथ एक वो लौता ऐसा यूनियन टेरिटरी जिसके पास विधानसभा है, बाकी यूनियन टेरिटरीज के पास नहीं है। ठीक, तो वो अभी हुआ ही नहीं है, अभी आर्टिकल 54 में कुछ जोड़ा नहीं गया। दूसरी बात ये कि वो यूनियन टेरिटरी ऐसी है जिसमें विधानसभा, तो विधानसभा के नए इलेक्शंस होने चाहिए थे 2019 के बाद, वो भी किसी कारणों की वजह से नहीं हुए, इसलिए जम्मू कश्मीर इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ध्यान रहे चीज, क्लियर है चीज। तो देखिए आपको मैंने बताया कि नामांकन कैसे भरा जाता है, क्या क्वालिफिकेशन है, किस तरह से भरा जाता है, और मैंने बताया कि 18 जुलाई को होने वाले इस राष्ट्रपति चुनाव में कौन-कौन पार्टिसिपेट करने वाला है। ठीक है, उसके अलावा देखिए इतने टोटल इलेक्टर्स हैं वो तो अच्छी बात है, लेकिन आप एक और चीज जानते हैं कि जो वोटिंग होती है वो वेटेड वोटिंग होती है, यानी एक व्यक्ति चाहे वो एमएलए हो चाहे एमपी हो जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इन 4809 लोगों में एक व्यक्ति की वोट की कीमत एक नहीं होगी, उसकी वोट की वैल्यू ज्यादा होगी। ये हम पढ़ते हैं यूजुअली प्रेसिडेंट इलेक्शन में कि अगर एक एमएलए है तो उसकी वोट की वैल्यू को काउंट करने के लिए उस राज्य की टोटल पॉपुलेशन जो होती है, कुल जनसंख्या, उसको उस राज्य में जितने भी इलेक्टेड एमएलए होते हैं, मतलब उस राज्य के कुल निर्वाचित विधायक, उससे डिवाइड कर दिया जाता है और इस पूरे रेशो को वन बाय थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। ठीक है, और याद रखना यहाँ पे जो टोटल पॉपुलेशन रखी जाती है वो 1971 के हिसाब से रखी जाती है, 1971 की जनगणना के हिसाब से रखी जाती है। ठीक, तो याद रखना अगर आप मान के चलिए छत्तीसगढ़ में 90 एमएलए हैं तो एक एमएलए की वोट की कीमत एक नहीं होगी। यहाँ पे जो टोटल पॉपुलेशन थी उसको यहाँ से 90 से डिवाइड कर देंगे, इंटू वन बाय थाउजेंड कर देंगे, तो उसके हिसाब से जो वैल्यू निकलेगी वो एक एमएलए की वोट की वैल्यू होगी। सीजी के लिए याद रखिएगा, अच्छे से याद रखिएगा, इट इज 129। छत्तीसगढ़ के एक एमएलए की वोट की वैल्यू 129 है। सबसे ज्यादा अगर आप देखेंगे तो जो यूपी है उसकी है 208। आप कहेंगे कि मैम छत्तीसगढ़ की तो पॉपुलेशन 2 करोड़ 55 लाख है, अगर आप उस तरह से डिवाइड करते हैं तो उसकी वैल्यू 2 करोड़ 55 लाख ऊपर रखेंगे, नीचे 90 इंटू वन बाई थाउजेंड करोगे तो इसकी 200 से ऊपर आ जाएगी वैल्यू। पर मैंने कहा कि उस टाइम 1971 की जनगणना के हिसाब से एमपी का वो हिस्सा जो छत्तीसगढ़ में आता था उसमें जितनी पॉपुलेशन थी उसके हिसाब से रखा जा रहा है। ऐसे अगर मैं यूपी की बात कर रही हूँ कि वहां पे एक एमएलए की वोट की वैल्यू 208 है, तो वो अभी 2011 की जनगणना के हिसाब से नहीं, दो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के हिसाब से यूपी की जितनी भी पॉपुलेशन थी, ठीक है, करीब आठ लाख नौ लाख कुछ पॉपुलेशन थी, उसको डिवाइड किया गया वहाँ के 403 एमएलए से इंटू वन बाई थाउजेंड किया गया, उससे आया, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में फिलहाल आप याद रखिए कि यहाँ के एक एमएलए की वोट की वैल्यू होगी 129 इस फॉर्मूले के हिसाब से। इसका मतलब ये कि सीजी से अगर पूरे के पूरे 90 एमएलए वोट डालते हैं तो सीजी से 90 इंटू 129 वोट्स जाएंगे, 90 इंटू 129 वोट्स। समझ पा रहे हैं ये चीज, ठीक है। तो ऐसे करके हर राज्य की वोट की वैल्यू अलग-अलग होगी, ठीक। तो जैसे छत्तीसगढ़ की 129 है, यूपी की 208 है, सिक्किम की देखें वहां पे पॉपुलेशन बहुत कम है तो 7 है, अरुणाचल प्रदेश की देखें वहां पे की पॉपुलेशन भी कम है तो 8 है। इसलिए जो छोटे-छोटे कम आबादी वाले राज्य हैं वहां की जो वोट की वैल्यू है वो बहुत कम है, ठीक है। ऐसे करके आप सारे राज्यों में जितने 4809 विधायक हैं उन उन राज्यों की वोट की वैल्यू के साथ उनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, पूरा ऐड कर दीजिए, ठीक है। और पूरा ऐड करने के बाद आप उसके जरिए एक एमपी के वोट की वैल्यू निकालते हैं। कैसे निकालते हैं भाई, एक एमपी की भी वोट की वैल्यू होती है, कैसे होती है? एक एमपी की वोट की वैल्यू होती है total vote value of all MLAs divided by elected MPs, ठीक है। मतलब कि जैसे मैंने कहा छत्तीसगढ़ का 129 इंटू 90 कर देंगे आप, है ना, वैसे यूपी का 208 इंटू 403 कर देंगे आप। हर राज्य में जितने विधायक हैं multiplied by vote value of that state, ऐसा करके आप सब मल्टीप्लाई करके सारे 28 राज्यों को ऐड कर दीजिए, दोनों यूनियन टेरिटरीज को ऐड कर दीजिए, तो जो भी टोटल आपकी वोट की वैल्यू आएगी आप वो यहाँ रखेंगे, डिवाइडेड बाय इलेक्टेड एमपीज। तो इलेक्टेड एमपीज मैं बार बार बोल सक बोल बोल रही हूँ 776 होते हैं। ऐसे करके आप देखेंगे तो जो एक एमपी होता है उसकी वोट की वैल्यू निकल आती है 708, याद रखेंगे 708 एक एमपी के वोट की वैल्यू होती है। और मैं हमेशा राष्ट्रपति पढ़ाते वक्त ये बोलती हूँ कि हमेशा एमपी के वोट की वैल्यू एमएलए के वोट की वैल्यू से ज्यादा होती है। देखो यूपी के एक एमएलए की वोट की वैल्यू हाईएस्ट है 208, उससे ज्यादा तो इंडिया में किसी भी राज्य के एमएलए की वोट की वैल्यू नहीं होगी। हमारे यहाँ 129, कहीं पे 150 होगा, कहीं पौने दो सौ होगा, हाईएस्ट 208 है जो यूपी के है, ठीक है। लेकिन एक एमपी यानी पूरे के पूरे 776 जो एमपीज हैं उनमें से एक एक एमपी के वोट की वैल्यू 708, एक सांसद वोट डालेगा उसका एक वोट 708 बार काउंट किया जाएगा, यानी 708 की इक्विवेलेंट काउंट किया जाएगा। समझ में आ रही बात? अगर ये आपको डिस्क्रीट लग रहा है तो आपने अगर मेरा लेक्चर देखा है तो आप कनेक्ट कर पाएंगे, वरना एक बार राष्ट्रपति का जो प्रोसेस है 53-54 में उसे जाकर के देखिए, ठीक है, मैं पूरा भी प्रोसेस नहीं समझा रही हूँ, मैं आपको सिर्फ इतना बता रही हूँ कि नामांकन कैसे दायर किया जाता है, क्वालिफिकेशन क्या है, उसके बाद इलेक्टोरल कॉलेज में कौन-कौन पार्टिसिपेट करता है और फिलहाल की स्थिति क्या है। ठीक है, तो ये जितने भी लोग पार्टिसिपेट करेंगे अपने अपने वोट की वैल्यू के हिसाब से इसमें काउंट होगा और फाइनल काउंटिंग में 50% से ऊपर जिसको भी वोट मिलेगा वो व्यक्ति जीत जाएगा। ठीक है, हम देखते हैं ऐसा कि हम अगर देखें कि इंडिया में जितने भी एमएलए हैं उनकी टोटल वोट की वैल्यू का आप ऐड कर दीजिए, प्लस जैसे कि 776 सांसद हैं और एक एक सांसद की वोट की वैल्यू 708 है, तो 776 को भी हम 708 से जब मल्टीप्लाई कर देते हैं और उनको पूरे एमएलए की वोट की वैल्यू से ऐड कर देते हैं तो final total vote value, total यहां लिख देती हूं मैं, total vote value of electors, यानी टोटल जितने वोट बन, बन, मिलने वाले हैं 4809 इलेक्टर्स को उनकी वोट वैल्यू के साथ आप जब मल्टीप्लाई कर दोगे पूरे एमएलए एमपीज को मिला करके, तो जो आंकड़ा आएगा वो है आपका दस हजार, सॉरी, दस लाख नौ अंठानवे हजार नौ सौ तीन, दस लाख अंठानवे हजार नौ सौ तीन। याद रखिएगा पिछला जो राष्ट्रपति इलेक्शन था उसमें भी करीब साढ़े दस लाख का आंकड़ा था टोटल वोट वैल्यू का, जिसमें साढ़े सात लाख रामनाथ कोविंद जी को मिले थे और तीन लाख, सॉरी, सात लाख रामनाथ कोविंद जी को मिले थे और करीब साढ़े तीन लाख जो हैं उनकी विपक्षी मीरा कुमार को मिले थे। तो सात लाख जो है वो रामनाथ कोविंद और साढ़े तीन लाख मीरा कुमार को मिले, तो इस तरह से रामनाथ कोविंद जीते थे। अभी भी आंकड़ा करीब करीब ग्यारह लाख के करीब होना चाहिए। अब उसमें देखिए ज्यादा एक्सपेक्टेशन है कि जो बीजेपी के उम्मीदवार हैं उन्हें ज्यादा वोट मिले। इसमें 50% से ज्यादा अगर वोट किसी को मिल जाते हैं तो वो व्यक्ति प्रेसिडेंट का इलेक्शन जीत जाता है, वरना सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के जरिए दोबारा काउंटिंग होती, दोबारा इलेक्शन नहीं होते, दोबारा काउंटिंग होती। ठीक है, क्लियर है। जो रेलेवेंट बातें थी वो मैंने आपको आंकड़ों के साथ बता दी हैं, बाकी पूरा डिटेल एक बार आप प्रेसिडेंट के इलेक्शन का जरूर पढ़ लीजिए, प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए जरूरी है। ठीक, I hope आप ये चीज समझ पा रहे हैं। तो भाई डायनेमिक पार्ट के से ज्यादा इसका स्टैटिक पार्ट जरूरी है। डायनेमिक में तो वह इंपॉर्टेंट होगा जब दोनों में से कोई एक राष्ट्रपति बन जाएगा, तब आप उनका पूरा बैकग्राउंड, हिस्ट्री, सारी चीजें डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए इस न्यूज में इतना ही, बढ़ते हैं आगे सेकेंड न्यूज में, जो कि है महाराष्ट्र का राजनीतिक संकट। अगेन मैं इसके डायनेमिक पार्ट को ज्यादा नहीं छूंगी। दिन रात पिछले कुछ दिनों से आप में से जितने भी लोगों को पॉलिटिक्स में दिलचस्पी होगी, आप में से हर कोई इस पर कड़ी नजर बनाए रखा है। हम जानते ही हैं कि महाराष्ट्र में जो वर्तमान मौजूदा शिवसेना की सरकार है, जिनके मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं, वहां पर एक नया राजनीतिक संकट आया, एक पॉलिटिकल क्राइसिस आया है। शिवसेना के ही एक विधायक है एकनाथ शिंदे, जिन्होंने अपनी शिवसेना से या वर्तमान मुख्यमंत्री से बगावत कर दी है और अपने साथ शिवसेना के कुछ विधायकों को लेकर के अलग रुख इख्तियार कर लिया है। उनका दावा है कि असली शिवसेना वही है और वो अपना दावा गवर्नर के सामने पेश करेंगे और होपफुली वो अपने उन बागी विधायकों के साथ एक सरकार बनाने की योजना कर रहे हैं। ठीक, ये बैकग्राउंड तो आप जानते ही हैं कि शिवसेना में फूट पड़ी है, एकनाथ शिंदे और कुछ शिवसैनिक जो हैं, जो विधायक हैं उस विधानसभा के, वो एकनाथ शिंदे के साथ हो चुके हैं। इसकी पॉलिटिकल वजह पर हम नहीं जाएंगे, लेकिन इससे महाराष्ट्र विधानसभा पर जो असर पड़ा और आगे की क्या समीकरण बनते हैं उसको थोड़ा सा पॉलिटिक्स से लिंक करके हम देखेंगे। तो भाई ऐसा है, सबसे पहली चीज जो आपको आपके लिए जरूरी है जाननी वो ये कि महाराष्ट्र विधानसभा जिसके बारे में आप पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं इतने दिनों से, उसमें कुल मिलाकर के 288 सदस्य हैं। It is an 288 membered assembly. विधानसभा में 288 मेंबर्स हैं, जिसमें जो सत्ताधारी दल है वो है एमवीए, ठीक, महाविकास अघाड़ी बोला जाता है। जब अंतिम या लास्ट इलेक्शन हुआ था 2019 का, तो कुछ पार्टीज जिसमें शिवसेना, एनसीपी, इंडियन नेशनल कांग्रेस और कुछ और पार्टीज ने मिलकर एक अलायंस, एक कोalition बनाया था जिसका नाम था आपका महाविकास अघाड़ी, इसी को हम शॉर्ट में बोलते हैं एमवीए, जिसकी सबसे बड़ी पार्टी है शिवसेना। ठीक है, तो ये एमवीए अभी सत्ता में है, एमवीए सत्ता में कोalition है, एक तरह का गुट है ये जो 2019 में बना था सत्ता में आने के लिए। ठीक है, एमवीए के पास कुल मिलाकर 169 विधायक हैं। इस एमवीए ने महाविकास अघाड़ी की सबसे बड़ी जो पार्टी है वो है शिवसेना, जिसके पास 56 विधायक हैं। ठीक, विपक्ष जितने हैं यानी एमवीए के बाहर जितने लोग हैं, ठीक, जो विपक्ष में बैठे हैं उनमें सबसे बड़ा दल बीजेपी का है, जिसके पास अकेले 113 जो है वो विधायक हैं। सॉरी, विपक्ष के पास टोटल 113 विधायक हैं, जिसमें बीजेपी के पास अकेले 106 हैं। आप कहेंगे जब बीजेपी के पास 106 विधायक थे तो बीजेपी ने अकेले अपने दम पर सरकार क्यों नहीं बनाई, क्यों ये एमवीए बनने की नौबत आई, क्यों बीजेपी ने अपना दावा पेश नहीं किया? तो इसके लिए आप पुरानी न्यूज़ देख सकते हैं। लेकिन अभी मैं बता दूं कि सरकार बनाने के लिए भी आपको टोटल वोट में से 50% से ज़्यादा सीटें चाहिए होती हैं, यानी टोटल सीटों में से 50% से ज़्यादा, यानी 288 अगर सीटें हैं तो इसकी 50% मतलब 144 से ज़्यादा आपके पास सीटें होनी चाहिए, तब जाकर आप सरकार बना सकते हैं। बीजेपी के पास 106 सीटें थी, इसलिए सरकार नहीं बनी। बीजेपी के विपक्ष में जो एनसीपी थी, कांग्रेस थी, इन सभी ने शिवसेना के साथ मिलकर के एक संघ बना लिया और सरकार इनकी बन गई।
ठीक है, ये थोड़ा सा मैंने बैकग्राउंड खींचा उन लोगों के लिए जिनको इसका बैकग्राउंड नहीं पता। तो महाराष्ट्र विधानसभा का समीकरण ध्यान में रखिए, किसकी सरकार है, ऑपोजिशन में कौन है। सरकार कोalition की है जिसमें शिवसेना सबसे बड़ा दल है, उसके छप्पन विधायक हैं। ऑपोजिशन में 113 लोग हैं कुल मिलाकर के, और बीजेपी के उसमें अकेले 106 लोग हैं। ठीक, पिछला चुनाव जिससे ये समीकरण बना है सन 2019 का है। अगला चुनाव ड्यू है 2024 में। 2024 में दो साल के बाद वहां चुनाव होने वाला है। तो जो शिंदे खेमा है, यानी कि जो आपका एकनाथ शिंदे है, उन्होंने जो दावा पेश किया वो ये कि वो और शिवसेना के सैंतीस विधायक जो हैं वो इस पार्टी से अलग होकर के दावा पेश करना चाहते हैं। अब वो दावा अकेले अपने दम पर सरकार बनाने का हो, जाहिर सी बात है अपने दम पर तो नहीं बन सकता, क्योंकि जादुई आंकड़ा जो सरकार बनाने का है वो वैसे भी 144 के ऊपर ही होगा। 145 आपको सीट चाहिए तब जाकर आप सरकार बनाओगे। तो ये या तो जाके बीजेपी से मिलेंगे या तो जो दूसरे और आपके निर्दलीय उम्मीदवार या छोटी-छोटी पार्टीज है उनको जाकर मिलाएंगे। कुल मिला के इनका कहना है कि भाई वास्तविक शिवसेना हम हैं, और एकनाथ शिंदे का कहना है कि भाई मेरे साथ सैंतीस अकेले शिवसेना के विधायक हैं और मैं अलग से एक दावा पेश करूंगा। ठीक है, तो इसका मतलब ये कि अगर ये दल टूट गया तो ओरिजिनल जो आपके छप्पन विधायक थे शिवसेना के उसमें फूट पड़ गई। अब शिवसेना के पास बहुमत नहीं रह गया और इस वजह से मुख्यमंत्री के पद पर आंच आने लगी। और आप जानते हैं कि उद्धव ठाकरे ने अपने मुख्यमंत्री निवास से निवास को छोड़ दिया और मातोश्री में जाकर वो रहने लगे और वहां से आगे की कार्रवाई को संचालित कर रहे हैं। इन्हें कहीं ना कहीं अगर ये फूट पड़ जाती है, वैधानिक रूप से ये चीज अगर हो जाती है, समझाइश अगर मान लीजिए आगे नहीं हो पाती, उप मुख्यमंत्री का पद एक ऑफर किया जा रहा था, किया जाने का बात करते हैं एक्सपर्ट, अगर ऐसा कुछ भी नहीं होता, एकनाथ शिंदे नहीं मानते हैं और ऐसे बहुत सारे विधायकों को लेकर अलग हो जाते हैं, तो शिवसेना के पास अकेले जो छप्पन विधायकों का एक बड़ा दल था वही टूट जाएगा। ठीक, और शिवसेना का ये जो टूटा हुआ दल है, हो सकता है वो एमवीए के साथ मिलकर के या बाकियों के साथ मिलकर के सत्ता बनाए या वो बीजेपी के साथ चले जाए, ऐसा होने के चांसेस हैं। ठीक है, तो कुल मिलाकर के मुख्यमंत्री पद पर आ जा सकती है। ठीक, अब इसमें क्या दिक्कतें हैं? पहली बात, ये सैंतीस के आंकड़े का मतलब क्या है? ठीक, फिलहाल आप एक चीज देखते हैं, सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगी है और वो याचिका दल बदल कानून की लगी है, और अगर ये दल बदल कानून इन बागी विधायकों के ऊपर लागू हो जाता है तो उन्हें पांच साल तक चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी जाएगी। ठीक, जबकि एकनाथ शिंदे का ये कहना है कि दल बदल उन पर नहीं लगेगा, उनके पास करीब तैंतीस विधायक हैं और सात निर्दलीय हैं, और तैंतीस के बाद और भी वो जादुई आंकड़ा जो सैंतीस पहुंचने के लिए है वो उसका अरेंजमेंट कर लेंगे। तो ये सैंतीस का आंकड़ा है क्या?
अब आती है आपकी स्टैटिक पॉलिटी। यहां तक के समझ में आया हुआ क्या है? एकनाथ शिंदे बीजेपी के विधायक थे, ठीक, उन्होंने बीजेपी सॉरी शिवसेना के विधायक थे, तो शिवसेना के ही कुछ विधायकों को लेकर वो अलग हो गए और उन्होंने अपना दावा पेश किया। उन्होंने कहा हम ही ओरिजिनल शिवसेना है, सरकार बनेगी तो अब हमारे हिसाब से बनेगी। तो इस वजह से वर्तमान मुख्यमंत्री के खिलाफ ये लोग जाकर के खड़े हो गए जो शिवसेना के ही हैं। ये लोग शिवसेना के अंदर ही दो गुट में बट गए मान के चलिए, ठीक है। अब ऐसा है कि शिवसेना की जो आला कमान है महाराष्ट्र में, उन्होंने उद्धव ठाकरे को अपना मुख्यमंत्री चुना। सारे निर्देश, आदेश और नियम शिवसेना की आला कमान ही बनाती है महाराष्ट्र में, तो उनके हिसाब से उद्धव ठाकरे ही अभी सीएम होने चाहिए। लेकिन अगर आप एकनाथ शिंदे की बात करें तो वो कहीं ना कहीं पार्टी आला कमान से बगावत करना चाहते हैं, ठीक है, यानी पार्टी से अलग होना चाहते हैं या अलग शिवसेना होने का दावा करते हैं। अब ऐसी बात है कि का मतलब ये हुआ कि पार्टी से कोई पार्टी की मर्जी को ना मानने की बात कर रहा है। अगर आपको दल बदल निषेध कानून या एंटी डिफेक्शन लॉ याद होगा, जो हमने कई बार पढ़ा है प्रीलिम्स में, या आपने भी अपना से पढ़ा होगा, आपके शेड्यूल टेन यानी अनुसूची दस में दिया गया है anti defection law, anti defection law जो आपका 1985 में आया था, संविधान की अनुसूची 10 यानी शेड्यूल 10 में डाला गया था। इसका एक पहला रूल तो ये है कि यदि आप किसी पार्टी के टिकट से विधायक बनते हैं, गौर से सुनिए ना, यदि आप किसी पार्टी के टिकट से विधायक बनते हैं तो विधायक बन जाने के बाद आप अपनी पार्टी से इस्तीफा नहीं दे सकते, पार्टी की मर्जी के खिलाफ वोट नहीं डाल सकते, या फिर पार्टी बदलकर दूसरी पार्टी में नहीं जा सकते। अगर आप इस्तीफा देते हैं, पार्टी की मर्जी के खिलाफ सदन में वोट डालते हैं या दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, तो आपके विधायक पद से आपको हटा दिया जाएगा दल बदल निषेध कानून के अंतर्गत, और ये फैसला विधानसभा का स्पीकर लेगा। क्या कहा मैंने? अभी जैसे हो रहा है ना, एकनाथ शिंदे पार्टी के खिलाफ जा रहे हैं, ठीक, तो पार्टी के अगर वो खिलाफ जा रहे हैं और अगर वो अकेले होंगे तो उनको तो सीधा सीधा विधायक पद से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। पर दल बदल निषेध कानून के ऊपर देखो, मैं फिर से दोहराती हूँ ना, अगर मान लीजिए एकनाथ शिंदे विधायक हैं शिवसेना के, तो वो एक तो पार्टी से इस्तीफा नहीं दे सकते वरना विधायक पद उनका चला जाएगा। पार्टी बदल कर वो बीजेपी में नहीं जा सकते वरना विधायक पद उनका चला जाएगा। पार्टी की मर्जी के खिलाफ सदन में वोट नहीं डाल सकते वरना विधायक पद चला जाएगा। और उनको ये विधायक पद से जो हाथ धोना पड़ेगा उसका डिसीजन जो है स्पीकर ऑफ विधानसभा लेगा। यानी यहाँ पे दल बदल निषेध कानून जो है बहुत कुछ स्पीकर पर डिपेंड करता है, वही डिसाइड करेगा कि उनको डिस्क्वालीफाई करना है कि नहीं। तो सीधी सी बात है कि कोई अगर एक व्यक्ति ऐसा करता है तब तो दल बदल निषेध कानून के तहत उसे सीधा सीधा विधायक पद से हाथ धोना पड़ता है, उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। पर इसी रूल में, इसी आपके लॉ में एक नियम, एक क्लॉज ये है कि अगर विधानसभा में उस पार्टी के एक कुछ निश्चित संख्या के विधायक एक से दूसरी पार्टी में जाते हैं, जैसे ये अकेले नहीं जा रहे हैं, कुछ लोगों को लेकर जा रहे हैं, यानी अगर ये दल बदल समूह में होता है, ये लाइन को मैं फिर दोहरा रही हूँ, अगर दल बदल समूह में होता है तो ये विधायक पद से डिस्क्वालीफाई नहीं किए जा सकते। अगर इंडिविजुअल होता है, व्यक्तिगत दल बदल होता है, तो विधायक पद से भी हाथ धोना पड़ेगा, ठीक है। दल बदलोगे तो विधायक पद भी जाएगा, दल से इस्तीफा दोगे तो भी विधायक पद जाएगा, पार्टी के खिलाफ या दल के खिलाफ जाओगे तो भी विधायक पद जाएगा, लेकिन ये तब तक जब आप अकेले हो। अगर आप पूरे समूह में, आपकी पार्टी के बहुत सारे लोग एक से दूसरे दल में जा रहे हैं, या पार्टी के बहुत सारे लोग पार्टी से इस्तीफा दे रहे हैं, या बहुत सारे लोग पार्टी की खिलाफत कर रहे हैं, तो ये लोग विधायक पद से हाथ नहीं धोएंगे, ठीक है। आगे के समीकरण के हिसाब से फिर निर्णय होगा, ठीक, वो पार्टी को बदल सकते हैं और जो मौजूदा पार्टी है उसको वो माइनॉरिटी में ला सकते हैं। अब बात आती है कि वो कितने लोग हैं जिनके जाने पर या पार्टी छोड़ने पर उन पर डिफेक्शन नहीं लगता, और वो हैं two third of the party, two third. इसका मतलब गौर से समझिए, शिवसेना के पास छप्पन लोग हैं, 56, तो अगर इन छप्पन में से कोई एक दो तीन चार जाता है या इस्तीफा दे देता है तो वो तो सीधा सीधा डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, वो शिवसेना से हटा मतलब विधायक पद से हट जाएगा, ठीक। लेकिन अगर टू थर्ड ऑफ 56 आप करते हैं, छप्पन का दो तिहाई, तो आता है थर्टी सेवन, थर्टी सेवन, यस, ये वही आंकड़ा है। अगर सैंतीस लोग, छप्पन में से सैंतीस लोग अगर मान के चलिए आ, दल बदलते हैं या दल से इस्तीफा देते हैं, दल के खिलाफ जाते हैं, तो उनका विधायक का पद समाप्त नहीं होगा, वो विधायक बने रहेंगे और आगे के विधानसभा के समीकरण को वो उलटफेर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सैंतीस का आंकड़ा, सैंतीस का आंकड़ा आप सुन रहे हो, वो इसी क्लॉज से है कि दल बदल निषेध कानून तभी लागू होता है जब कोई व्यक्ति अकेले या दो तिहाई कम सदस्य एक दल से दूसरे दल में जाते हैं, दल से इस्तीफा देते हैं, लेकिन उसके जितने टोटल विधायक हैं, उस पार्टी के जितने टोटल विधायक हैं विधानसभा में, अगर उसके दो तिहाई लोग दल को बदल देते हैं तो वो विधायकों के ऊपर दल बदल निषेध कानून की अयोग्यता नहीं लगती। तो छप्पन में से अगर सैंतीस विधायक शिवसेना के खिलाफ हो जाते हैं या शिवसेना असली शिवसेना होने का दावा करते हैं या वो दूसरा दल बना देते हैं, तो विधायक पद से उनको हाथ नहीं धोना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल समीकरण ऐसा है कि सैंतीस का दावा तो एकनाथ शिंदे पेश कर रहे हैं, पर अभी फिलहाल तक रिपोर्ट्स के अनुसार उनके पास तैंतीस लोग हैं। बाकियों से मतलब नहीं, ये बोलेंगे कि मेरे पास सात निर्दलीय हैं अलग अलग दल के, उनसे मतलब नहीं। कोर शिवसेना के इनके पास अकेले थर्टी सेवन लोग होना चाहिए, तब तो दल बदल नहीं लगेगा, और इनके पास सिर्फ तैंतीस लोग हैं और इस वजह से इनके खिलाफ याचिका लगी हुई है कि भाई इनके ऊपर दल बदल लगाया जाए और अगर ये लोग जीत जाते हैं तो फिर ये वो तैंतीस लोग उनको पांच सालों तक के चुनाव नहीं लड़ने दिया जाएगा क्योंकि ये रूल है एंटी डिफेक्शन का, और अभी वो विधायक के पद से हाथ धो देंगे एकनाथ शिंदे, और ये पूरे तैंतीस के तैंतीस लोग अपने विधायक पद से इस्तीफा दे देंगे। जबकि एकनाथ शिंदे का दावा ये है कि उनके पास ये जादुई आंकड़ा सैंतीस का, अकेले शिवसेना के सैंतीस लोग इनके साथ है। अब ये चीज आगे होने की है, आप इस पर नजर बनाए रखें। समझ पा रहे हैं आप क्या है? ठीक है, ये टू थर्ड वाली बात, एंटी डिफेक्शन वाली बात, एंटी डिफेक्शन को और अच्छे से रिवाइज कर लेना। Schedule ten nineteen eighty five, anti defection law, speaker जो है वो तय करता है। ठीक है, तो ये बात हो रही थी एंटी डिफेक्शन लॉ की कि अगर ये सैंतीस लोगों को अलग कर देते शिवसेना से तो आगे राजनीतिक समीकरण बदल सकते हैं, और अगर सैंतीस से कम आंकड़ा एकनाथ शिंदे के पास आता है तो फिर इन सब के ऊपर दल बदल निषेध कानून लग जाएगा और स्पीकर उनको हटा देगा। ठीक है, अगर मान लीजिए सैंतीस लोग, आगे की राह बता रही हूं मैं, अभी तक तो ये चीज क्लैरिफाई नहीं हुई ना कि सैंतीस है कि नहीं इनके पास। ठीक है, दो तिहाई का आंकड़ा याद रखना, अच्छे से याद रखना। ठीक, तो अगर ये सैंतीस लोग के साथ मान लीजिए ये डिस्क्वालीफाई नहीं होते, इनके पास थर्टी सेवन शिवसेना के विधायक हो जाते, तो फिर क्या होगा? ये दो चीजें करना चाहते, दो में से कोई एक चीज करेंगे। या तो ये सैंतीस लोगों के साथ खुद को रियल शिवसेना साबित करने की कोशिश करेंगे और फिर जा करके एमवीए के दूसरे लोग या बीजेपी के साथ अलायंस करके फिर से एक सरकार बनाएंगे, या फिर ये अपने आप को एक नया दल घोषित कर देंगे। अगर ओरिजिनल शिवसेना के हाईकमान प्रेसिडेंट से नहीं मानते तो ये सैंतीस लोग अपने आप को एक नया दल घोषित कर देंगे, क्योंकि विधायक पद तो बना रहेगा, डिस्क्वालीफाई तो नहीं होंगे, तो विधानसभा में सैंतीस लोग एक अलग दल के होंगे। और ये लोग फिर क्योंकि सैंतीस लोग अलग हो गए तो एमवीए अपने आप माइनॉरिटी में आ जाएगी ना, तो फिर वहां पे सरकार भंग होने के चांसेस होंगे। ठीक है, तो ये लोग फिर बीजेपी का सपोर्ट पा करके सरकार बना सकते हैं, फिर बीजेपी और ये जो सैंतीस लोगों का अलग दल होगा उसकी सरकार बन सकती है। अगर ऐसी सिचुएशन आती है कि ये सैंतीस का अलग दल बन जाए, ये भी माइनॉरिटी में आ जाए और बीजेपी दोनों में से किसी को सपोर्ट ना करे, यानी कि कोई ऐसा समीकरण बनता है कि इनके अलग हो जाने के बाद और डिस्क्वालीफाई नहीं होने के बाद किसी के पास भी वो जादुई आंकड़ा एक सौ पैंतालीस का ना हो, यानी फिफ्टी परसेंट मोर देन टू एटी एट, अगर वो आंकड़ा नहीं हुआ तो वहां पे राष्ट्रपति शासन भी लग सकता है। तो देखो, वर्तमान सरकार गिरने गिरने की भी गुंजाइश है, राष्ट्रपति शासन भी लगने की गुंजाइश है। अगर किसी की सरकार नहीं बनती, ये लोग डिस्क्वालीफाई नहीं होते और अलग हो जाते, तो वर्तमान सरकार गिर जाएगी। कोई नई सरकार के समीकरण नहीं बन पाते तो प्रेसिडेंट रूल भी लग सकता है वहां पे। ठीक, तो भाई ऐसा भी हो सकता है कि सरकार भंग भंग हो जाए और नई दावा पेश करके बीजेपी और इनका अलायंस एक सरकार बना दे। ऐसा हो सकता है कि ये लोग डिस्क्वालीफाई हो जाएं, और ऐसा भी हो सकता है कि वहां पे प्रेसिडेंट रूल लग जाए। ऐसी बहुत सारी संभावनाएं बनती हैं। आप तो रोज न्यूज में देख ही रहे होंगे, फिर भी एक कड़ी नजर आप बनाकर रखें। आपका बैकग्राउंड आई होप यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि क्या रिक्वायरमेंट है और आगे क्या वे फॉरवर्ड यहाँ पर हो सकता है। आपके लिए इसकी डायनेमिक न्यूज बिल्कुल जरूरी नहीं है, वो कभी नहीं पूछेगा एकनाथ शिंदे कौन है और उद्धव ठाकरे के ऊपर क्या क्राइसिस आया था, नहीं। बट इससे जुड़ा एंटी डिफेक्शन लॉ, दो तिहाई वाला नियम कौन तय करता है, तो स्पीकर तय करता है। सरकार बनेगी गिरेगी ये कौन तय करेगा, गवर्नर तय करेगा। गवर्नर के सामने ये लोग अलग दावा पेश करेंगे गवर्नर डिसाइड करेगा कि सरकार को अल्पमत में भंग करना है कि नहीं। तो गवर्नर और स्पीकर इन दोनों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है और इनमें कई पेंच ऐसे फंस सकते हैं जिसमें कोर्ट तक मामला जा सकता है। ठीक है, तो स्पीकर दल बदल को डिसाइड करता है और गवर्नर ये डिसाइड करता है कि अल्पमत में आ गई अगर सरकार तो वर्तमान सरकार रहेगी कि नहीं सरकार बनेगी, भंग करना है कि नहीं करना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वर्तमान सरकार, जैसे कि उद्धव ठाकरे ने गवर्नर को बोला है कि आप विधानसभा भंग कर दीजिए, तो गवर्नर को ये देखना पड़ेगा कहीं अल्पमत में आने के डर से तो इन्होंने ऐसा नहीं बोला कि आप विधानसभा भंग कर दीजिए। तो भाई विधानसभा या सरकार भंग करने की विवेकाधीन शक्ति होती है गवर्नर के पास, लेकिन विवेकाधीन है मतलब वो अपनी मर्जी से कर सकता है, वो सर्कमस्टांसेस को देखेगा। तो यहाँ पे ना स्पीकर और गवर्नर का बहुत की रोल हो जाता है। प्लस कोर्ट में जितनी भी याचिकाएं लगी है, दल बदल इनके ऊपर लगता है कि नहीं, ये सैंतीस लोगों को ला पाते हैं कि नहीं, इन सभी चीजों पर आगे की राह तय होने वाली है। क्लियर है बात? सो that is it. तो मैंने कहा ये डायनेमिक पार्ट को आप न्यूज से देख ही सकते हैं, जो चीजें मैंने बताई, लेकिन एंटी डिफेक्शन और स्पीकर और गवर्नर का जो रोल है इसको आप जरूर पॉलिटी में पढ़ते हैं तो इसको आप अपने सब्जेक्ट के लिए अच्छे से ध्यान में रखें, पढ़ ले एक बार बुक से। और मेरे इस एक्सप्लेनेशन में अगर आपको कहीं कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स, एकदम पहली बार पॉलिटी पढ़ रहे हो तो आपको नहीं समझ में आएगा, ना राष्ट्रपति का चुनाव समझ में आएगा ना ये चीजें। थोड़ा सा आपने संसद राष्ट्रपति अगर मुझसे पहले पढ़ा है या खुद से कहीं पर भी पढ़ा है तब आप लिंक कर पाओगे, वरना एक बार फिर से आप बुक में पढ़िए इसके स्टैटिक पार्ट को और उसके बाद फिर इस वीडियो को देखिए, तब आप लिंक कर पाएंगे। तब भी अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। क्लियर है चीज? That is it. ठीक है, तो ये थोड़ी सी बज्ड आउट ऐसी न्यूज थी जो ज्यादा हाईलाइटेड थी। अब आगे की जो एक दो न्यूज है वो कॉमन न्यूज है, उसको भी देख लेते हैं। एक अपॉइंटमेंट हुआ है, इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट में सारे बताती हूँ, कहीं पे अगर कोई राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री चुने गए तो कोलंबिया जो कि एक आपका साउथ अमेरिकन कंट्री है, वहां पे एक नए प्रेसिडेंट का चुनाव हुआ है जिनका नाम है गुस्तावो पेट्रो। ठीक है, तो ये बिल्कुल और बिल्कुल डायनेमिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये न्यूज इंपॉर्टेंट है। कोलंबिया साउथ अमेरिकन कंट्री है, वहां पे नए प्रेसिडेंट चुने गए हैं जिनका नाम है गुस्तावो पेट्रो। गुस्तावो पेट्रो की खास बात यह है कि ये कोलंबिया के पहले वामपंथी यानी कि आपके एक तरह के कम्युनिस्ट विचारधारा वाले एक शासक हैं जो पहली बार वहां पे चुने गए। इससे पहले वामपंथ से जुड़ा कोई भी व्यक्ति वहां का राष्ट्रपति नहीं बना। ठीक, गुस्तावो को 50% या 50.48% वोट मिले, जबकि उनके जो निकट प्रतिद्वंदी थे उनका नाम था रुडोल्फो हर्नांडेज, उनको 47% वोट मिले। ठीक है, तो इनको 50% और इनके जो ऑपोजिशन में थे उनको 47% मिले। ये आपको बस ध्यान में रखना है, मेनली तो नाम ही ध्यान में रखना है। अब कोलंबिया वर्ड आया है तो इस राष्ट्र के बारे में कुछ बेसिक बातें भी याद रख लीजिए स्टैटिक में। जैसे कि मैंने कहा ये साउथ अमेरिकन एक कंट्री है, दक्षिण अमेरिका का एक उत्तर की तरफ आप देख सकते हैं, उत्तर पश्चिम की तरफ स्थित ये एक देश है।
इसका जो नाम है कोलंबिया, क्रिस्टोफर कोलंबस के सरनेम पर रखा गया, क्योंकि उस पूरे एरिया को डिस्कवर कोलंबस ने ही किया था, इसलिए इनके नाम पर, कोलंबस के नाम पर ही कोलंबिया नाम रखा गया है। कोलंबिया की राजधानी है बगोटा, और ये कभी स्पेनिश लोगों की यानी साउथ अमेरिका के मैक्सिमम जो कंट्रीज है ना वो स्पेन की कॉलोनीज रही थी, जिसमें कोलंबिया भी था। तो यहाँ पे जो भाषा बोली जाती है वो स्पेनिश है। स्पेन बहुत दूर यूरोप में है, लेकिन याद रखिएगा कि दक्षिण अमेरिका के मैक्सिमम, दक्षिण अमेरिका में टोटल तेरह देश हैं, उनमें से ज़्यादातर देशों में स्पेनिश करेंसी भी कई दिनों तक चली और स्पेनिश भाषा भी बोली जाती है। वहाँ पे ज़्यादातर फुटबॉल भी इसलिए आप देखते हैं खेला जाता है क्योंकि स्पेन फुटबॉल खेलता है। तो वहाँ पे क्योंकि बहुत जगह पर स्पेन का राज था, इसलिए स्पेन का कल्चर, भाषा बहुत कुछ आपको दिखेगा। तो कोलंबिया की भी जो आधिकारिक भाषा है वो स्पेनिश ही है, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो दक्षिण अमेरिका का एक देश है। ठीक है, तो राजधानी याद रखेंगे बगोटा, भाषा है स्पेनिश। और अगर आप पॉलिटिकल फॉर्मेशन की बात करेंगे तो ये एक रिपब्लिक है, मतलब अभी जो प्रेसिडेंट चुने गए यही वहां के प्रमुख होंगे। वो राज्य और सरकार यानी स्टेट और गवर्नमेंट दोनों के हेड होंगे। ठीक, जैसे इंडिया में जो प्रेसिडेंट होता है वो सिर्फ और सिर्फ स्टेट का हेड होता है, गवर्नमेंट का हेड पीएम होता है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो स्टेट यानी राज्य के भी प्रमुख होते हैं और सरकार के भी प्रमुख। तो एक तरह का गणराज्य है। ठीक है, इतनी बातें आप इससे रिलेटेड डायनेमिक और स्टैटिक पार्ट में याद रखिए। That is it, clear. And the last news is, चुनाव आयोग ने 111 पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को हटाने का आदेश दिया है। देखिए, हाल ही में 25 मई को भी उन्होंने ऐसा किया था। चुनाव आयोग ने 87 मई को ही 87 ऐसे कुछ राजनीतिक दलों की मान्यता हटाने की सिफारिश की थी जो आपकी अपंजीकृत मतलब पंजीकृत है पर गैर मान्यता प्राप्त है, जिनको हम कहते हैं आर यू पी पी, मतलब रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज। ऐसे ही इलेवन सॉरी ऐसे ही 111 R U P P, R U P P का मतलब रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज को अभी फिर से हटाने की सिफारिश चुनाव आयोग ने की है। इससे पहले मई में सत्तासी ऐसी पार्टीज को हटाने की बात कही गई थी। इसके अलावा तीन ऐसी पार्टीज के ऊपर कार्रवाई करने की बात की गई क्योंकि उन्होंने गंभीर वित्तीय अनियमितताएं की हैं जो कि चुनाव आयोग और जनप्रतिनिधि अधिनियम के एकदम खिलाफ है। जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 के रूल रेगुलेशन के तहत और चुनाव आयोग के रूल रेगुलेशन के तहत जो भी फाइनेंशियल आपके रूल रेगुलेशन है उसका उल्लंघन तीन पार्टीज ने किया है। और उसके अलावा 111 ऐसी पार्टीज है जो आर यू पी पी के अंडर आती हैं जिनको हटाने की बात की है। आधार बताया गया है कि वो अस्तित्वहीन है, मतलब इनका कोई अस्तित्व या रिकग्निशन अब नहीं मिलता, भले ये रजिस्टर्ड है। ये डायनेमिक पार्ट है, मैं इसको समझाऊंगी कि आरयूपीपी का मतलब क्या होता है और इसका आधार क्या है। फिलहाल इतना समझिए कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने तीन पार्टीज के खिलाफ कार्रवाई करने की बात की क्योंकि उन्होंने फाइनेंशियल इरेगुलेशंस किए और 111, और ये सारी चाहे वो तीन पार्टी हो चाहे 111 पार्टी, सब आरयूपीपी पार्टी कहलाती है, यानी कि पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त पार्टी। 111 गैर मान्यता प्राप्त पार्टी जो है उसको हटाने की बात की गई और तीन के खिलाफ कार्रवाई का करने की बात की गई है। 111 पार्टीज को जो हटाने की बात की गई है उन पर अस्तित्वहीन होने का एक चार्ज लगा हुआ है या अस्तित्व होने का कारण है जिसकी वजह से उनको हटाया जा रहा है। पहले भी 25 मई को सत्तासी ऐसी पार्टीज जो है उनको गैर मौजूद होने की वजह से इस लिस्ट से हटाया गया था। और दलों ने जिस चीज़ का उल्लंघन किया या जिस वजह से 111 इन पार्टीज को हटाया जा रहा है उसका जो आधार है वो ये कि अपने संचार का पता और चुनाव आयोग के पते में किसी भी बदलाव को प्रस्तुत करना आवश्यक होता है जिसको उन्होंने नहीं किया। यानी ये जो पार्टीज है उनको उन्होंने जो भी अपना एड्रेस दिया है, जो चुनाव आयोग के पास उनका एड्रेस है, उसमें अगर मान लीजिए पार्टीज अपनी लोकेशन, संचालन कहीं पर भी एड्रेस वाइज बदलती है तो वो चुनाव आयोग तक अपडेट होना चाहिए, वो इन्होंने नहीं किया। कुल मिला के ये पार्टीज थी जिनको किसी इलेक्शन में चुनाव लड़ने के लिए रजिस्टर तो कर दिया गया, लेकिन उसके बाद ये पार्टीज का कहीं कोई नामो निशान नहीं दिखा। या तो ये पार्टीज डिसॉल्व हो गई हैं और वो चीज़ें अभी तक चुनाव आयोग को अपडेट नहीं हुई है, या उन्होंने अपनी लोकेशन बदल दी है, या काफ़ी समय से कोई चुनाव में भाग नहीं लिया है, या अपने कैंडिडेट नहीं खड़े किए, कुछ भी ऐसा कि पिछले कुछ समय से उनका कोई अता पता ही नहीं है। कभी इन्होंने विधानसभा चुनाव लड़े थे लेकिन अब उनका कोई भी अता पता नहीं है। तो ऐसी ही पार्टीज आरयूपीपी कहलाती है। तो क्योंकि अब उनका कोई अस्तित्व दिखाई नहीं देता है, उन्होंने अपने संचार के पते में कोई अपडेशन नहीं किया है, इस वजह से इनको हटाने की बात हो रही है। सत्तासी पहले हटे थे मई में और अभी 111 को हटाने की बात हो रही है, इलेक्शन कमीशन ने से कहा। ठीक है, ये डायनेमिक पार्ट हो गया। अब बात आती है वही जो मैं आरयूपीपी बारे में बता रही हूँ उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए मैंने कहा ये जो पार्टीज हैं 111, ये है गैर मान्यता प्राप्त पंजीकृत राजनीतिक दल। इंग्लिश में हम कहते हैं registered unrecognised political parties, registered unrecognised political parties. और पहली लाइन अगर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, ये पार्टी या तो नए पंजीकृत दल या वो राज्य स्तरीय दल बनने के लिए विधानसभा या आम चुनाव में पर्याप्त प्रतिशत वोट हासिल नहीं कर पाई है, या जिन्होंने पंजीकृत होने के बाद से कभी चुनाव ही नहीं लड़ा है उन्हें गैर मान्यता प्राप्त दल माना जाता है। मतलब यह है कि उनको रजिस्टर किया गया था, वो चुनाव लड़ने के लिए उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया था चुनाव आयोग में, लेकिन उन्होंने कभी भी जो भी पर्याप्त प्रतिशत विधानसभा चुनाव में चाहिए रहता उन्होंने कभी हासिल नहीं किया, या रजिस्टर होने के बाद उन्होंने कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा, तो उनका कोई अस्तित्व आपको कोई सभा में या इलेक्शन में दिखने को नहीं मिलता, पर उन्होंने चुनाव लड़ने के लिए रजिस्टर जरूर किया था। तो ऐसी जो पार्टीज होती हैं उन्हीं को आर यू पी पी कहा जाता है। ये रजिस्टर्ड तो होती हैं पर इनको मान्यता नहीं मिली हुई है, ठीक है। उसके विपरीत अगर हम मान्यता प्राप्त पार्टीज की बात करें तो एक मान्य पर मान्यता प्राप्त पॉलिटिकल पार्टी जो होती है वो या तो राष्ट्रीय दल होता है या राज्य दल होता है, यानी या तो नेशनल पार्टी होती है या आपकी स्टेट पार्टी होती है, ठीक है। दल होता है यदि वो कुछ निर्धारित शर्तों को पूरा करता है। अब ये निर्धारित शर्तें मैं अक्सर हमेशा बताती हूँ, आज की इस, क्योंकि ये लेक्चर वैसे भी बहुत लंबा हो गया है तो नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी बनने के लिए क्या निर्धारित शर्त है उसको मैं रिपीट नहीं करूंगी, किसी और लेक्चर में इसमें हम लेंगे। अगर कोई नई पार्टी को स्टेट पार्टी का दर्जा मिलता है या नेशनल पार्टी के अस्तित्व पर कभी कोई खतरा आता है तब हम इस चीज़ पर डिस्कशन लेंगे। फिलहाल क्योंकि बात आर यू पी पी से रिलेटेड है इसलिए मैं नेशनल और स्टेट पार्टी का जो भी पैमाना है उसे अभी डिस्कस नहीं करूंगी। वैसे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है प्रीलिम्स में जो इनके पैमानों पर बेस्ड होता है कि अगर मान लीजिए कांग्रेस है, बीजेपी है, ठीक है, या फिर आपकी बहुजन समाज पार्टी है, अगर ये नेशनल पार्टी है तो नेशनल पार्टी की मान्यता मिलने के लिए वो कुछ पैमानों को पूरा करती हैं। जैसे आपने सुना होगा कम से कम चार राज्यों से उनको कम से कम कुछ प्रतिशत वोट हासिल होने चाहिए या सीट हासिल होनी चाहिए, ऐसा करके हम पढ़ते हैं। कई बार मैंने भी अपने लेक्चर्स में पढ़ाया है जब मैंने पॉलिटी पढ़ाया, ठीक है। तो नेशनल पार्टी बनने के लिए कुछ पैमाने होते हैं, वैसे स्टेट पार्टी बनने के लिए पैमाने होते हैं। अगर वो पैमानों को ये पूरा करते हैं, वो क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, तब उनको मान्यता मिलती है। मान्यता या तो राष्ट्रीय दल की मिलती है अगर वो राष्ट्रीय दल का पैमाना पूरा करते हैं, या राज्य दल की मिलती है अगर वो राज्य दल का पैमाना पूरा करते हैं। और अगर वो ऐसा पैमाना पूरा नहीं करते, बस उन्होंने चुनाव लड़ा है, तो उनको रजिस्टर तो कर दिया जाएगा लेकिन वो गैर मान्यता प्राप्त होंगे, ठीक है। मतलब वो जो दोनों नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी का क्राइटेरिया है अगर उन लोगों ने पूरा नहीं किए हैं तब वो आर यू पी पी कहलाएंगे। देखो अगर हम आंकड़े की बात करें तो इंडिया में ना, अगर मैं सितंबर 2021 की एक रिपोर्ट पढ़ी थी मैंने, उसके हिसाब से अगर हम देखें तो कुल मिलाकर जो पार्टीज की संख्या है वो अट्ठाईस सौ अंठावन है। कुल मिलाकर के हर तरह के दल मिला लो ना तो अट्ठाईस सौ अंठावन पार्टीज है। 2021 सितंबर की स्थिति बता रही हूँ मैं आपको, ठीक। इनमें से आप जानते ही होंगे कि आठ नेशनल पार्टीज हैं, है ना। उसके अलावा जो इतनी हर राज्य में स्टेट पार्टी का पैमाना पूरी करने वाली पार्टीज है उनमें कुल मिलाकर इंडिया में 54 स्टेट पार्टीज हैं। तो मान्यता प्राप्त तो देखेंगे तो आठ नेशनल और 54 स्टेट पार्टीज हैं बस। उसके अलावा बाकी जितनी पार्टीज हैं यानी कि 2797 ये पूरी की पूरी आर यू पी पी है।
यानी ये जो आरयूपीपी पार्टीज है इनकी संख्या सबसे ज्यादा है, 2797, करीब 2700। देखो ये घटती बढ़ती रहती है, मई में इसमें से 87 हटा दी गई, तो आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि करीब 2800 दल हैं, करीब 2800 दल हैं, जिसमें से 8 नेशनल पार्टी हैं, 54 स्टेट पार्टी हैं। क्योंकि नेशनल पार्टी का क्राइटेरिया, नेशनल पार्टी के जो क्राइटेरिया 4 हैं उसको वो 8 दल पूरे करते हैं, और स्टेट पार्टी के जो 4 क्राइटेरिया है इनको ये 54 पार्टी अलग अलग स्टेट में पूरी करती है। बाकी जितने 2800 दल में हैं उसमें से मान कर चलो कुल मिलाकर के 2700 आरयूपीपी के अंडर आते हैं। यानी ऐसी पार्टियां जो तो नेशनल पार्टी ना स्टेट पार्टी, बस वो कभी कोई चुनाव लड़ने के लिए रजिस्टर हो गई थी, फिर या तो वो कभी चुनाव में कैंडिडेट नहीं खड़े करी, या तो उनका कोई अता पता नहीं, बस चुनाव आयोग में रजिस्टर्ड है। तो टाइम टू टाइम चुनाव आयोग क्या करता है, इनमें से कुछ कुछ पार्टियों का अस्तित्व समाप्त करता है, और इसी सिलसिले में इस बार इसमें से इन 2700 पार्टीज में से 111 पार्टीज का अस्तित्व समाप्त करने की बात कही गई है। समझ में आई बात? ठीक है। तो 8 नेशनल पार्टी और 54 स्टेट पार्टी ही मान्यता प्राप्त यानी रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज है, national recognised and state recognised. बाकी जितनी 2700 पार्टीज है वो अनरिकॉग्नाइज्ड रजिस्टर्ड पार्टीज हैं, उन्हीं के बारे में बात हो रही है। तो इस पूरे पार्ट में अब तो आपको डायनेमिक पार्ट याद होना ही चाहिए कि 111 पार्टीज की बात हो रही है, फिर आपको दूसरा स्टैटिक पार्ट पता होना चाहिए कि आरयूपीपी का मतलब क्या होता है। तीसरी स्टैटिक बात आपको पता होना चाहिए कि कितनी नेशनल पार्टीज हैं, कितनी स्टेट पार्टीज हैं। और चौथी बात जो आप खुद से सर्च करेंगे, जो मैं अपने यूजुअली लेक्चर्स में पढ़ाती हूँ, पर उसके लिए एक अलग थोड़ा सा वक्त चाहिए कि नेशनल पार्टी का मान्यता प्राप्त करने के लिए या स्टेट पार्टी की मान्यता प्राप्त करने के लिए क्या क्राइटेरिया सेट किए गए हैं। और ये 8 और 54 पार्टी उन्हीं क्राइटेरिया को फुलफिल करती है, बाकी हैं रजिस्टर्ड है पर मान्यता प्राप्त नहीं है। क्लियर है? तो ये थोड़े से स्टैटिक पार्ट को आप इसमें देख लेंगे जो आपके पॉलिटी के लिए जरूरी है। ठीक, सो दैट इज इट। इतनी बातें थी जो आज के इस लेक्चर में हमको डील करनी थी। डायनेमिक चीजें शुरुआत की कुछ न्यूज में आप वैसे भी रोज सुन रहे हैं, लेकिन उसके स्टैटिक पार्ट को जो मैंने आपको कवर करने कहा उस पर आप ज्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। और वैसे इस लास्ट न्यूज में भी बाकी अपॉइंटमेंट वाले न्यूज जो है वो सिर्फ डायनेमिक पर्पज से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतनी ही न्यूज कवर करेंगे हम, अगले वीडियो में मिलते हैं पॉलिटी की कुछ और इंपॉर्टेंट current affairs को लेकर। Thank you so much.